तो ये जो आज मैं पढ़ाऊंगा ये आपके CDS का अगर आप लोगों ने इस बार पेपर दिया होगा, वैसे मैं पिछली बार भी कराया था पर छूट गया था, तो CDS के एग्जाम में आपके यहां से क्वेश्चन आए हैं। CDS के एग्जाम में आपके यहां से क्वेश्चन आए हैं, तो सभी लोग फटाफट आ, सेशन को शेयर कर देंगे। तो सबसे पहले जिस फेस्टिवल की हम बात करने वाले हैं उसका नाम है हॉर्नबिल फेस्टिवल। और मेरे को बता दो, क्या ये फेस्टिवल आपके एग्जाम में आया था? क्या ये फेस्टिवल आपके एग्जाम में आया था, हॉर्नबिल फेस्टिवल? बताओ, अगर आया हो तो मेरे को बताओगे सर ये CDS में आया था। लिखा है it is one of the most important agriculture. जितना मैं कल मैंने आपको स्लाइड दिखाया ना, जितना मैं पेन से अंडरलाइन करूंगा उतना तुमको नोट कर लेना है, नहीं तो फिर मैं अप्रैल के बाद ऐसे स्लाइड दिखाऊंगा तो फिर तुम लोग कहोगे कि सर आया था। It is one of the most important agricultural celebration in Nagaland, in Nagaland. मतलब nagaland का ये फेस्टिवल है और आपसे एग्जाम में पूछ लेगा, NDA में नहीं बेटा, CDS में आया था। अभी क्वेश्चन कैसे पूछ सकता है, इस बार मिलाने के लिए दिया, दिया मैच करने के लिए दिया, अगली बार दे सकता है कि हॉर्नबिल फेस्टिवल जो है मेरा बच्चा वो कैसा फेस्टिवल है, तो आप बोलोगे एग्रीकल्चरल सेलिब्रेशन इन nagaland. समझ गए? It is an annual week long festival that begins on December first. समझ गए मेरी बात को? मतलब यहां पर मैं आपको बताता हूं, हॉर्नबिल महोत्सव यह nagaland में सबसे महत्वपूर्ण कृषि उत्सव में, तो नागा जो हॉर्नबिल फेस्टिवल है बेटा, जो हाँ अमित त्रिपाठी, जो हॉर्नबिल फेस्टिवल है वो किस टाइप का फेस्टिवल है? वो आपका कृषि उत्सव है, कृषि agriculture सेलिब्रेशन है, कृषि उत्सव में से एक है। यह एक वार्षिक सप्ताह भर चलने वाला त्यौहार है जो एक दिसंबर से शुरू होता है। याद कर लेना, एक दिसंबर को nagaland में आपका क्या मनाया जाएगा? हॉर्नबिल फेस्टिवल मनाया जाएगा, जो एक एग्री। यस सर, जय हिंद सर, यहां क्लास होगी क्या सर? गरिमा दीक्षित, हाँ बता, हाँ बच्चा यहीं पर क्लास होगी गरिमा, यहीं पर मैं मिलूंगा आपको। हाँ गुड मॉर्निंग पारुल कश्यप, सभी लोग शेयर करने चलेंगे।
मैं जितना अभी कल मैं आपको प्रूफ दिखाया हूं, आगे भी प्रूफ दिखाऊंगा। जो क्वेश्चन आया है मेरे को आज टाइम नहीं मिल पाया, मैं मंडे को, क्योंकि मेरे पास कल आ, आ, आज का टाइम है, कल का टाइम है, तो मैं सभी चीजें निकालूंगा यूट्यूब से अपने वीडियो को देख देख के, और आपको स्क्रीनशॉट में दिखाऊंगा कि देखो सर ये क्वेश्चन आया। सर डेली क्लास होगी क्या? पूजा बेरी, हाँ बिल्कुल पूजा, मेरी क्लास डेली होगी सुबह नौ बजे से लेकर दस बजे तक, जिसमें आप मेरे से सभी चीजें पढ़ोगे, मिक्स हिस्ट्री पॉलिटी ज्योग्राफी सब मिक्स रहेगा बेटा, मिक्स बिल्कुल, जीके जीएस पढ़ोगे बिल्कुल मिक्स, आपको पता होना चाहिए। एक दिसंबर से शुरू होता है। इस उत्सव में सभी प्रमुख, इस उत्सव में सभी प्रमुख नागा जनजातियां शामिल होती हैं। भैया नागालैंड की मामला हो और नागा जनजाति ना शामिल हो तो मजा फिर कैसे आएगा। जो, जो किसामा हेरिटेज विलेज में कितना कंटेंट जबरदस्त लेकर आया हूं मैं, कितना जबरदस्त कंटेंट है जो बेटा, जो किसामा हेरिटेज विलेज में एकत्रित होते हैं। मतलब ये फेस्टिवल कौन से गांव में होता है? उस गांव का नाम है किसामा। लिख लो बेटा, हॉर्नबिल फेस्टिवल किस गांव में होता है? किसामा गांव में होता है और नागा जनजातियों द्वारा होता है और नागालैंड में होता है, जो एक एग्रीकल्चरल सेलिब्रेशन है। agriculture, हाँ agriculture सेलिब्रेशन है। सर हमें पूरा विश्वास है जो कि आप पढ़ाते हो आता है। हाँ बिल्कुल आता है, मैं कल दिखाऊंगा। अरे शुक्ला तुम कहाँ थी यार, तुम दिखाई मारूंगा बहुत तुमको आज मैं। हाँ, जो किसामा हेरिटेज विलेज में एकत्रित होती हैं सभी जनजातियां कपड़ों, हथियारों, धनुष बाणों और कबीलों की टोपी के माध्यम से अपनी प्रतिभा और सांस्कृतिक जीवंतता का प्रदर्शन करती हैं। मैं बोल रहा हूं छाप लो बच्चा, इसको छाप लो। ये आपका इस बार CDS के एग्जाम में आया है और यूपीएससी जहां जहां कदम रखेगा वहां वहां अपन के कदम पढ़ेंगे। हाँ सर आपकी वीडियो देख कर ही सेंचुरियन को सब्सक्राइब किया है, रॉकिंग आर्मी। बिल्कुल मेरा बेटा बिल्कुल सर, हाँ बिल्कुल। तुम ही लोगों मैं बता देता हूं कि भरोसा रखो, भरोसा रखो। जब आपका अप्रैल में पेपर होगा ना, और जो मैं पढ़ाऊंगा इस बार, अभी NDA या कि CDS में मिलिट्री एक्सरसाइज आया था और मैंने पूरा मिलिट्री एक्सरसाइज का अब स्टेटिक जीके का प्लेलिस्ट खोलकर देख लो, पूरा पड़ा हुआ है। समझ गए मेरी बात को? हाँ सर हम आ गए तो सर अब कितने याद किया आपकी क्लास को। हम आ, तुम गई कहाँ थी, तुम मिल जाओ मेरे को, तुमको मैं मार मार के लंबा कर दूं। सर शासनी अध्यक्ष is back, बिल्कुल सभी लोग वापस आ जाओ। अब आपकी रोज क्लास इसी चैनल पर सुबह नौ बजे से दस बजे, मैं आनंद कुमार मिश्रा आपका स्वागत करता हूं इसी डायलॉग के साथ में आपको सुबह नौ बजे दस से दस बजे तक बीच में मिलेगी आपको। हाँ समझ गए।
हाँ ठीक है, तो चलिए आगे देखते हैं। दूसरा, ये भी आपका क्वेश्चन CDS में इस बार आया है, सागा दवा। इसीलिए मैंने कहा कि इस चैप्टर को हम पहले नाप देते हैं। सागा दवा, सागा दावा या मुख्य रूप से sikkim राज्य में, कौन से राज्य में? sikkim राज्य में बौद्ध समूहों द्वारा मनाया जाता है बेटा, बुद्धिस्ट द्वारा मनाया जाता है। जो ये Buddhism ग्रुप के लोग होते हैं उनके द्वारा ये फेस्टिवल मनाया जाता है। और मैं बोल रहा हूं आपको पीडीएफ मिल जाएगा टेलीग्राम पे, और आप इसका नोट्स बना लो। अभी नोट्स बना के इसको याद कर लेना, नहीं फिर मत कहना मेरे से कि आनंद सर क्वेश्चन आया और हम नप गए। क्योंकि मेरी इस बार प्लानिंग जो है वो यूपीएससी को नापने की है। मैं चाहता हूं कि मैं इस बार यूपीएससी को नापूं और इस नपाई में तुम लोग मेरे साथ दो, समझ गए? हाँ, सागा दवा या मुख्य रूप से sikkim राज्य में, थोड़ा सा हमारा चेहरा ठीक, ठीक है, तो सागा दावा या मुख्य रूप से sikkim राज्य में बौद्ध समूहों द्वारा मनाया जाता है। सर पीडीएफ नहीं आती है, नोट्स कैसे बनाएंगे? बेटा टेलीग्राम पे पीडीएफ मिल जाएगी, परेशान ना हो सकता भेज भी दी गई हो, समझ गए? सब पीडीएफ आपके टेलीग्राम पे बेटा पहुंच चुकी है, आप चेक कर सकती हो भी जाके, सब पहुंच चुकी हैं, तो समझ गए। सागा दवा या मुख्य रूप से sikkim राज्य में बौद्ध समूहों द्वारा मनाया जाता है। यह तिब्बती चंद्रमा के मध्य में पूर्णिमा के दिन मनाया जाता है, जिसे सागा दावा के नाम से जाना जाता है। तिब्बती समुदाय के लिए यह बहुत ही भाग्यशाली दिन माना जाता है। यह महीना जो मई और जून के बीच में आता है, सागा दवा या गुड़ों का महीने के रूप में जाना जाता है। बस आपका यही क्वेश्चन आया था कि सागा दवा फेस्टिवल किस स्टेट में मनाया जाता है। हाँ, लॉर्ड बुद्धा बर्थडे, बिल्कुल रुद्र नारायण साहू। जितने भी हमारे पुराने बच्चे, पुराने फेफड़े गुर्दे हैं, हमको इसी चैनल पे उनको मिलेंगे हम सुबह नौ बजे से दस बजे, तो बिल्कुल जुड़ना नहीं भूलेंगे, तो बिल्कुल आप याद कर लीजिएगा। हाँ बिल्कुल, गुड मॉर्निंग कंप्यूटर महोदय। चलो इतना प्यार तुम लोग दे रहे हो सबको, ऐसे बरकरार रखना। हाँ बिल्कुल, चलो।
ठीक है, तो याद कर लेना सागा दावा फेस्टिवल। अभी लास्ट में आपका एमसीक्यू में कराऊंगा इसका। सागा दवा फेस्टिवल आपका कहां मनाया जाता है? सागा दवा फेस्टिवल आपका मनाया जाता है sikkim में। और किसमें मनाया जाता है? बौद्ध समूहों द्वारा, Buddhism ग्रुप द्वारा यह फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता है। ये क्वेश्चन आपका CDS में आया था। अगला स्लाइड देखिएगा, लोसांग फेस्टिवल। भाई साहब ये खतरनाक है, ये जहर है, लिख लो लोसांग फेस्टिवल। और सभी लोग, जितने भी लोग हमारा वीडियो देखें, वो सभी लोग जब सेशन कंप्लीट हो जाए, चाहे वो 10 लोग हों, 12 लोग हों, 17 लोग हों, 18 लोग हों, सबको कमेंट करके जाना। सभी लोग रोज कमेंट करोगे कि आज का सेशन कैसा लगा। जब तुम लोग करते हो ना तो फिर हमारे अंदर भी उत्साह आता है कि हम कंटेंट अच्छा से अच्छा दें। अब मैं देखूंगा कि वीडियो पड़ा है, कुछ पढ़ा ही नहीं है, तो ऐसे मजा नहीं आएगा। तुम लोगों को जरूर भरोसा रखना होगा और करना होगा। अरे शुक्ला शांत हो जाओ शुक्ला, समझ गए? हाँ, तो लोसांग फेस्टिवल ये जहर क्वेश्चन है। Losang celebration is held to, याद कर लेना आप लोग कि लोसांग महोत्सव या लोसुंग उत्सव sikkim नववर्ष के उपलक्ष्य में, sikkim नववर्ष के उपलक्ष्य में आयोजित होता है बेटा, याद कर लेना। sikkim नववर्ष के रूप में उपलक्ष्य होता है, बिल्कुल याद कर लेना अच्छे तरीके से, समझ गए? मतलब जब sikkim में बेटा नया साल होता है, हाँ बिल्कुल रुद्र नारायण साहू बिल्कुल सही कह रहे हो, ये हर साल दिसंबर में या पूरे sikkim राज्य में मनाया जाता है। भैया nagaland वाला भी दिसंबर में मनाया जाता है, समझ गए? हाँ तो याद कर लेना, ये आपका दिसंबर में मनाया जाता है, याद कर लीजिएगा। जैसा कि पहले कहा गया, sikkim राज्य में कृषि प्रमुख व्यवसाय है, sikkim राज्य में कृषि प्रमुख व्यवसाय है और फसल का मौसम किसानों और अन्य व्यवसायिक समूहों द्वारा मनाया जाता है। बस इतना याद कर लेना कि लोसांग फेस्टिवल जो है ये आपका sikkim में मनाया जाता है। हाँ, sikkim, दार्जिलिंग एंड नेपाल, लेकिन बेसिकली ये मनाया जाता है कहां पर? आ, sikkim में मनाया जाता है। और sikkim में एक वैली है जिसका नाम है चुंबी घाटी। चुंबा घाटी हिमाचल प्रदेश में है और चुंबी वैली sikkim में है। यहां पर आपको बहुत ज्यादा हांगुल हिरन देखने को मिलेंगे। और बता दूं sikkim में माउंटेन्स है जिसका नाम है कंचनजंगा। कंचनजंगा नाम है, आपको पता होना चाहिए। कंचनजंगा नाम है sikkim में माउंटेन्स का, जो india में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी मानी जाती है।
हाँ बिल्कुल रुद्रनारायण साहू बिल्कुल। चुम्बी घाटी sikkim में है, समझ गए? तो ये आपका लोसांग फेस्टिवल जो सेलिब्रेट होता है मेरे बेटे, लोसांग फेस्टिवल सेलिब्रेट होता है आपका sikkim में। और सागा दवा भी फेस्टिवल कहाँ सेलिब्रेट होता है? सागा दवा भी sikkim में होता है। अगला क्वेश्चन आपका आएगा बिहू फेस्टिवल बहुत इंपॉर्टेंट है। बात मत करो शुक्ला और रितेश त्रिपाठी बेटा, बात मत करो, पढ़ लो यार, पढ़ लो, बड़ा मेहनत से बनाया हूं पीपीटी तुम लोग के लिए, पढ़ डालो, नहीं जब नापना शुरू करूंगा ना तुम दोनों को तो सही हो जाओगे। बिहू फेस्टिवल, बिहू महोत्सव के बारे में बात करेंगे। बोहाग बिहू, बिहू बोहाग बिहू असम के सबसे महत्वपूर्ण उत्सव में से एक है जो असमिया नववर्ष के उपलक्ष्य में आयोजित किया जाता है। हालांकि असमिया लोग साल में तीन बार बिहू मनाते हैं। कितनी बार मनाते हैं? तीन बार बिहू मनाते हैं, लेकिन बोहाग बिहू सबसे महत्वपूर्ण है। तीन बार तो मनाते हैं, लेकिन बोहाग बिहू जो है ये सबसे महत्वपूर्ण है। और तीन बिहू कौन है? बोहाग बिहू, काती बिहू, माघ बिहू। मतलब बोहाग बिहू, रोंगाली बिहू और काटी या कोंगाली बिहू या माघ या भोगली बिहू, इतने प्रकार के भोग मनाए जाते हैं। असम खुशी, हाँ बिल्कुल बिल्कुल। तो ये बिहू आप याद कर लेना, बिहू फेस्टिवल याद कर लेना। तीन प्रकार के वो बिहू हैं, एक है रोंगाली बिहू, एक है कोंगाली बिहू, एक है भोगाली बिहू। याद कर लेना, रोंगाली बिहू, कोंगाली बिहू, भोगाली बिहू, इसी को बोलते हैं, आप याद कर लीजिएगा। ये आपका असम में मनाया जाता है बिहू। सर मैं नोट कर रही हूं सभी फेस्टिवल को, बिल्कुल नोट करके चलना है भाई।